सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। तो आज आप सबके लिए एक छोटी सी खुशखबरी लेकर के आए हैं। इस बार की जो होली है उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों, आप सबकी फीकी नहीं रहेगी। इस बार मानदेय आज आप सबके खातों में लगना शुरू हो गया है, जिसके लिए ऑल इंडिया कल भी मांग कर रहा था और उसके पहले फरवरी के लास्ट टाइम पर भी हमने मांग की थी कि इस बार फरवरी का जो मानदेय है वो होली से पहले विभाग लगा दे खातों में, और अगर लग जाएगा तो बहनों की जो होली है वो अच्छी गुजरेगी। तो इसी के संबंध में आपको बताना चाहेंगे कि मानदेय बहनों आप सबका आज खातों में लगना शुरू हो गया है, मानदेय प्लस पीएलआई। तो आइए देखते हैं कहां पर किस किस जगह से किन किन बहनों ने मैसेज भेजे हैं। तो ये जया देवी बहन है, कुशीनगर जिले से आती हैं। उन्होंने भी मैसेज में कहा है कि भैया जी पीएलआई और प्लस मानदेय वो अंडर प्रोसेस में लग गया है। अब ऐसे में आप देख सकते हैं कि ये पैंतालीस सौ रुपया इन बहन का लगा है, साथ ही एक और मद में लगा है जो कि पंद्रह सौ मद में लगा है। और अगर आपको हम दिखाएं तो ये चार हजार रुपया भी उन्होंने कहा है और लगा है, और ये भी इनका अतिरिक्त मानदेय जो पीएलआई स्वरूप पर्पज में आता है उसी का है। अब ऐसे में आप देख सकते हैं इतना पैसा इनका लगा है। और इस संबंध में उन्होंने ये भी कहा कि मेरा दो महीने का चार हजार रुपया पीएलआई है और एक माह का पंद्रह सौ प्लस पैंतालीस सौ रुपया मानदेय है। तो जया बहन का कुशीनगर में पैंतालीस सौ रुपया मानदेय प्लस पंद्रह सौ रुपया उनका मानदेय वो वाला, प्लस जो है चार हजार रुपया दो महीने का पीएलआई, चूंकि इनका पहले नहीं आया होगा, दो महीने का इनका पीएलआई है दो दो हजार के हिसाब से, क्योंकि पंद्रह सौ जिसको यूपी सरकार के मिल जाएंगे तो उसको केंद्र सरकार के पांच सौ भी मिल जाएंगे, एक दूसरे से जुड़े हुए ही होते हैं। अब हम बात करते हैं अगली जानकारियों की। राजवती बहन है, बरेली से आती हैं। बरेली की अगर हम बात करें तो यहां पर भी आज मानदेय पीएलआई लगना शुरू हो गया। इन्होंने मैसेज किया भैया जी पैंतालीस सौ रुपया और पंद्रह सौ रुपया प्रोसेस में दिख रहे हैं, राजवती आंगनबाड़ी जिला बरेली उत्तर प्रदेश से। तो एक बात कहना चाहूंगा, बहन ने कहा है कि भैया जी जो है हमारी होली सही से बन सकेगी अब, हैप्पी होली। तो यहां पर एक बात और कहना चाहूंगा मैं कि अभी इंतजार कर लेना, अगले जो भी वीडियो आते हैं उनमें और भी चीजें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि सुबह सुबह ही लगना शुरू हुआ है अभी अभी, और ऐसे में हो सकता है लेट लतेप जो है थोड़ा थोड़ा मद में अलग अलग भी लोगों का देखने को मिले, तो इसीलिए अगले वीडियो भी बहुत ही काम के होंगे। अब ये संध्या बहन है वाराणसी से, और इन्होंने भी कहा कि पंद्रह सौ का एक ये ट्रांजैक्शन, दूसरा एक ये पैंतालीस सौ का मैसेज, साथ ही साथ आप देख सकते हैं दो तरह से इनका लगा। इधर चंद्रलेखा बहन है मिर्जापुर से, इनका पैंतालीस सौ रुपया प्लस एक हजार रुपया प्लस पंद्रह सौ रुपया पीएलआई, इस तरीके से उन्होंने अपना कहा है कि इतना लगा है। तो पंद्रह सौ तो ये मानदेय में काउंट होते हैं, हजार रुपया जो अगर आपके देखने को मिलते हैं तो वो कैसे हो जाते हैं, फिर वो हो जाते हैं आपके पीएलआई के, क्योंकि पीएलआई में ही हजार प्लस पांच सौ हो सकते हैं, लेकिन मानदेय जो आपका अतिरिक्त स्वरूप जो देती है राज्य सरकार वो तो पंद्रह सौ हो चुका। आशा देवी बहन है, हरदोई जिले से आती हैं, इन्होंने कहा कि पैंतीस सौ रुपया प्लस बारह सौ पचास रुपया अंडर प्रोसेस में इनका लगा हुआ है और ये आशा देवी बहन है, हरदोई से आती हैं। तो और आगे ले चलते हैं, आपको बताना चाहिए एक बहन है शिखा कानपुर देहात से, इन्होंने कहा भैया जी मेरे अकाउंट में पहले से तेरह सौ इक्यासी रुपया था, जब चेक किया तब पांच हजार तीन सौ इक्यासी रुपए थे, इसका मतलब चार हजार रुपया आया है। तो इस तरह से उन्होंने कहा जो उनका पहले का अकाउंट था उसमें चार हजार रुपया इनका आया था मातृ समिति वाले अकाउंट में, ऐसा उन्होंने अपना जो है कहा है। साथ ही साथ आगे बता दें दीपिका मिश्रा बहन है रायबरेली से, इन्होंने पंद्रह सौ का एक मैसेज भेजा है जो उनके खाते में आज लगा, एक पैंतालीस सौ का भी मैसेज उन्होंने भेजा जो आज खाते में लगा। फिर बात करते हैं रज्जन बहन की जो कि फतेहपुर जिले से आती हैं। फतेहपुर में उनका पांच सौ रुपया का एक ये मैसेज लगा, दूसरा बाईस सौ पचास का एक ये मैसेज लगा और तीसरा बारह सौ पचास का उन्होंने कहा एक ये मैसेज लगा और साथ ही लास्ट में उन्होंने एक और भेजा है जो कि पैंतीस सौ का भी एक भेजा है। तो ये ऐसे हैं, मैं आपको समझा दूं, हो सकता है इनका पहले किसी महीनों के बकाये रह गए हो पीएलआई स्वरूप तो वो लगा दिए गए। क्योंकि अभी आपने देखा एक बहन का शुरुआत में ही उन्होंने बहन ने जया बहन ने कहा कि दो महीने का उनका पीएलआई है जो कि वहां पर चार हजार रुपया उनका लगा। तो ऐसे करके ये पीएलआई जो है वो जिले के अधिकारियों पर निर्भर है और वो अपने अपने जिले में जब अपना पूरा कार्रवाई कर लेते हैं उसके बाद वो चीजें लगना शुरू हो जाती हैं। तो ऐसे में कहीं आगे पीछे चीजें आपको देखने को मिल रही हैं, इसीलिए मानदेय ऊपर नीचे आपका दिख रहा है। और वैसे भी पोषण ट्रैकर पर काम वैसा यहां पर दाम, इस तरह से विभाग सरकार कहता है, हमारा कहने का तात्पर्य नहीं है क्योंकि काम तो आप करती हैं, हम तो चाहते हैं हर किसी को बराबर एकमुश्त राशि मिल जाए, प्रोत्साहन को भी गवर्नमेंट मानदेय में कन्वर्ट कर दे, इकट्ठा पैसा दे दे तो सरकार की भी वाहवाही और बहनों को भी जो है परेशानियां नहीं होंगी। इधर हम बात करते हैं आंगनबाड़ी सहायिका से मारपीट करने में चार लोग फंसे हैं और ये रूपई डी का मामला है। आइए देखते हैं इसमें क्या हुआ। पुलिस अधीक्षक ने उन्हीं के निर्देश पर गुरुवार को कौड़िया पुलिस ने चार लोगों के विरुद्ध एससी एसटी एक्ट सहित विभिन्न धाराओं में प्राथमिकी दर्ज कर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। कौड़िया थाना क्षेत्र के ग्राम पंचायत कोचवा के निवासी रामदीन की पत्नी विजय कुमारी आंगनबाड़ी सहायिका हैं। विजय कुमारी ने पुलिस अधीक्षक को एक शिकायती पत्र देकर के सजनवा के सुमित कुमार गुप्ता, रिंकू तिवारी, रवि कुमार शुक्ला, रवि पांडे, इन पर मारने पीटने, जाति सूचक शब्द का प्रयोग करने और गाली जो है यहां पर वो करने के लिए धमकी देने का भी आरोप लगाया है। सहायिका ने पुलिस अधीक्षक को कहा जो है शिकायती पत्र में कि ब्लॉक पर वितरण रजिस्टर जमा करने के लिए गई थी, वहां से वापस आते समय जो है कोचवा देसी शराब की दुकान के सामने पहुंची थी और सभी लोग शराब के नशे में धुत थे, जिस पर सभी लोगों ने जाति सूचक शब्द का प्रयोग करते हुए ये सब धमकियां दी है। तो ऐसा मामला हुआ है जिसमें जो है चार लोग यहाँ पर फंसे हैं बताया जा रहा है। इधर हम बात करते हैं अगली जानकारी की। एक मैटर हमारे पास आया है, जिला कार्यक्रम अधिकारी महोदय अयोध्या जनपद के, उनके स्तर का एक लेटर है तीन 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 दो हजार तेईस का, यानी अभी तीन मार्च का, यानी कि कल कह दो कल का, तो कल का लेटर है। और आप देख सकते हैं ग्राम स्वास्थ्य स्वच्छता पोषण दिवस के आयोजन के संबंध में ये जानकारी, यानी ये लेटर। अब इसमें उन्होंने कहा कि उपरोक्त विषयक निदेशक बाल विकास सेवा पुष्टाहार उत्तर प्रदेश लखनऊ के पत्र संख्या चौदह बीस जो कि दो मार्च का संदर्भ ग्रहण करें, जिसके द्वारा ग्राम स्वास्थ्य स्वच्छता पोषण दिवस यानी वीएचएसएनडी इसके आयोजन के संबंध में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के द्वारा संपादित किए जाने वाले कार्यों की चेकलिस्ट संलग्न करके समस्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को उपलब्ध कराने हेतु निर्देशित किया गया। साथ ही साथ उपरोक्त के क्रम में आप सभी को निर्देशित किया जाता है कि ग्राम स्वास्थ्य स्वच्छता पोषण दिवस यानी वीएचएसएनडी के आयोजन में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता द्वारा संपादित किए जाने वाले कार्यों की चेकलिस्ट अपनी अपनी परियोजना की समस्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को यथाशीघ्र उपलब्ध कराते हुए चेकलिस्ट के अनुसार ग्राम स्वास्थ्य स्वच्छता पोषण दिवस यानी वीएचएसएनडी में कार्यों का संपादन सुनिश्चित कराएं। ये जनपद अयोध्या से डीपीओ महोदय का तीन तारीख का लेटर आप सबने देखा है। इस संबंध में उपरोक्त गतिविधियों के लिए चेकलिस्ट निम्नवत भी यहां पर दे दी गई है। सत्र के पूर्व की तैयारियां आप देख लीजिएगा कैसी रहेंगी। सत्र का समय और स्थान सभी अभिभावकों को एक दिन पहले अवश्य सूचित करना होगा। यदि सत्र आंगनबाड़ी केंद्र पर है तो केंद्र से को जो है समय से आप खोलें। क्रियाशील अवस्था में ऊंचाई माप के लिए स्टेडियोमीटर की उपलब्धता हो। क्रियाशील अवस्था में लंबाई माप के लिए इन्फेंटोमीटर उपलब्ध हो। गर्भवती महिला के वजन के लिए वजन मशीन उपलब्ध हो। शिशुओं के वजन के लिए वजन मशीन उपलब्ध हो। परामर्श संबंधी आवश्यक सामग्री जैसे फ्लिप चार्ट, वीडियो और टेक अवे व पोस्टर की उपलब्धता हो। सभी के सामान्य जो है समझ के लिए पात्र लाभार्थी जन्म के समय कम वजन के बच्चे, सैम मैम गंभीर अल्प वजन, प्रथम और आखिरी त्रैमास की गर्भवती महिलाएं, इनकी सूचना बनाना, ड्यू लिस्ट का मिलान आशा के साथ करना, ये चीजों का वहां पर सत्र के पहले ही तैयारी कर लेना है। इधर और एक पॉइंट रह गया कि जो है अब सत्र के दौरान किए जाने वाले मुख्य कार्य। सत्र के पहले का तो आपने देख लिया क्या क्या तैयारियां करनी है, सत्र के दौरान यानी जब सत्र चल रहा होगा तो क्या क्या करना होता है। सभी का अभिवादन करना होता है, सत्र के आयोजन का उद्देश्य उनको बताना होता है। सैम मैम गंभीर अल्पवजन के गंभीरता वाले बताते हुए अभिभावकों को उनके बच्चों को पोषण की स्थिति में बीमार बच्चों के आहार के बारे में बताएं और ऊपरी आहार के सभी समय पर शुरुआत, मात्रा, विविधता के बारे में जानकारी दें और यहां पर अगले सत्र में फिर से बच्चे को लाने के लिए भी कहें। रेसिपी प्रदर्शन के माध्यम से घर पर उपलब्ध खाद्य पदार्थों के इस्तेमाल से खाद्य विविधता में सुधार के लिए परामर्श दें। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को पोषण संबंधी जानकारी दें और यहाँ पर प्रत्येक माह वजन करने की भी सलाह दें। और आशा के सहयोग से जन्म के समय कम वजन वाले बच्चों को स्वास्थ्य जांच के लिए सत्र पर बुलाना, नियमित वजन और इसके बारे में चर्चा करें। टीकाकरण के लिए सभी बच्चों की माताओं से स्तनपान संबंधी व्यवहार की जानकारी लें और आवश्यकता अनुसार उनको परामर्श दें। लाभार्थी से संबंधित सूचना को एमसीपी वगैरह कार्ड पर पोषण ट्रैकर पर भी दर्ज करें और इस तरह से टीकाकरण के बारे में भी जानकारी देने या छूटे हुए जो है कोविड टीकाकरण कराना, इसके बारे में भी उनको बताएं। समापन में होगा प्राथमिकता के अनुसार गृह भ्रमण के लिए लाभार्थी की सूची बना लें। जो लाभार्थी सत्र में आने से छूट गए हैं उनकी सूची तैयार करके आशा के साथ साझा करना और ये सुनिश्चित करना कि छूटे हुए लाभार्थी अगले सत्र में अवश्य आएं। तो ये चीजें यहाँ पर होती हैं जिनका ध्यान रखना होता है। इस संबंध में जानकारी सुनीता बहन है, अयोध्या से आती हैं, उन्होंने भेजी है। और इनके अलावा अगर हम बात करें, अब आपको बताना चाहेंगे मध्य प्रदेश में कल का वीडियो तो आपने शाम का देखा ही होगा धरने का। इधर इंदौर की बात करें तो इंदौर में बुलंद आवाज नारी शक्ति इंदौर से एक ये जानकारी निकल करके सामने आ रही है। वहां पर आप देखिएगा बहनों ने अपने वहां ज्ञापन सौंपा है और ज्ञापन की एक फोटो भी आप यहां पर देख पा रहे हैं। इधर बात करते हैं कुछ और भी धरने से तस्वीरें हमारे पास पहुंची हैं और एक ये ज्ञापन देते हुए बहनें आप देख सकते हैं, जो कि कल भी आप लोगों ने तस्वीरों को देखा था। इधर और आगे चलते हैं, धरने का एक फोटो और आप देख लीजिएगा, फिर आगे की जानकारी आपको बताते हैं। ये देखिएगा एक और ये बहन है अनीता राय वाराणसी से आती हैं, उन्होंने अपने वहां अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के संबंधित ये चीजें एक फोटो भेजी है। और ये शारदा देवी में है, मैनपुरी से आती है। उन्होंने कहा कि सभी आंगनबाड़ियों के मातृ समिति खाते में 2500 और 1500 की धनराशि गोद भराई अन्नप्राशन के लिए खाते में डाल दी गई है, सभी चेक करके बताएं। इस तरीके से एक मैसेज इनके वहां पर उनको दिया गया। साथ ही साथ एक और बहन है साधना बलिया से आती, उन्होंने कहा भाई हमारे यहाँ बलिया के पंद्रह ब्लॉक में हौसला पोषण के खाते में तीन हजार रुपया आया है, जो कि गोद भराई और अन्नप्राशन का बताया जा रहा है। ये पैसा हमारे यहाँ पिछले महीने फरवरी में ही आया है। इस तरीके से आप देख सकते हो। तो गोद भराई अन्नप्राशन का पैसे के बारे में बात किया जा रहा है, कोई फ्लेक्सी फंड का बता रहा है, कोई किसी चीज का, कोई रिचार्ज का, कोई कुछ कोई कुछ। तो जो भी है अपना अपने स्तर से देखना और ध्यान देना, क्योंकि हर एक जिले में अलग अलग मैटर है। हो सकता है कहीं पर इसी मद में भी डाला गया हो, कहीं पर कुछ और मद में डाला गया हो। तो एक दूसरे अलग जनपदों को लेकर के आप चीजों को मत समझने लग जाना। कहीं रिचार्ज का भी पड़ा होगा, क्योंकि रिचार्ज का लिखित में भी आदेश आपने एक जिले का देखा था। कहीं हो सकता है मातृ समिति के खाते में फ्लेक्सी फंड का आ गया हो, कहीं किसी अन्य मद में आ गया। तो इसी तरह से आप अपना अपने हिसाब से चेक करना। इधर बात करते हैं एक और जानकारी की, सहायिका के लिए मैट्रिक न्यूनतम योग्यता जिला स्तर पर लिए जाएंगे आवेदन, और ये पूरा मैटर है बिहार का। बदलाव बताया जा रहा है कि इंटर पास ही अब बनेंगी आंगनबाड़ी सेविका, और कैबिनेट का यह फैसला बताया जा रहा है बिहार सरकार की तरफ से। तो आप देख रहे हैं अट्ठारह न्यूनतम और पैंतीस अधिकतम उम्र सीमा आंगनबाड़ी की जॉब के लिए बिहार में रखी गई है। ऑनलाइन ही कर सकेंगे आवेदन, जिस वार्ड में भर्ती है उसी वार्ड का निवासी होना जरूरी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और हर एक स्टेट में आने वाली भर्तियों के लिए आंगनबाड़ी में ये जरूरी है। और उप विकास आयुक्त की अध्यक्षता में बनेगी चयन समिति, शीर्ष डिग्रीधारी को मिलेगी वरीयता। शहरों में भी अब सतत जीविकोपार्जन के लिए योजना का लाभ है और जो आपका पाक्सो एक्ट से रिलेटेड कुछ यहाँ पर चीजें अलग से दर्शा दी गई हैं। साथ ही साथ बताना चाहेंगे कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन प्रक्रिया में बड़ा बदलाव हुआ है। साथ ही इसके लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में भी परिवर्तन किया गया है। आंगनबाड़ी सेविका के लिए न्यूनतम योग्यता इंटरमीडिएट और समकक्ष और आंगनबाड़ी सहायिका के लिए मैट्रिक होगा। पहले यह क्रमशः मैट्रिक और आठवीं था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में इसकी स्वीकृति दी गई है। बैठक में कुल इकतीस प्रस्तावों पर मंजूरी भी मिली है। कैबिनेट के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि नियुक्ति के लिए जिला स्तर पर ऑनलाइन आवेदन अभ्यर्थी से लिए जाएंगे। इसके पहले विज्ञापन जारी होगा। आवेदनों की जांच संबंधित जिले के उप विकास आयुक्त की अध्यक्षता में गठित कमेटी करेगी और मेधा सूची बनाएगी। सर्वोच्च डिग्रीधारी अभ्यर्थियों को पहले मौका दिया जाएगा। अगर दो अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता समान होगी तो मेधा अंकों के आधार पर चयन होगा। मेधा सूची पर किसी को आपत्ति होगी तो उसके लिए शिकायत जो है दर्ज कराने के लिए भी समय दिया जाएगा। आपत्तियां दूर करने के बाद फाइल सूची बनेगी। फाइल सूची के आधार पर आम सभा की बैठक में चयन को नियुक्त मिला जो मिलेगा और इसके लिए सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका दो हज़ार बाईस की स्वीकृति भी दी गई है। तो सेविका सहायिका संबंधित वार्ड का निवासी होगा, उसी वार्ड में जब भर्तियां होंगी तो उस तभी वो अपना अप्लाई करें और तभी उसमें उनके चांस होते हैं। अलग वार्ड से यानी अलग जगह से निवासी हो और वहां के लिए आप अप्लाई नहीं कर पाएंगी। इधर बात करते हैं एक और बहन की बाल विकास परियोजना हरैया सतगरवा शिवपुरा जिला बलरामपुर आंगनबाड़ी का जो है कार्यकर्ती सिंहपुर प्रथम श्री निर्मला देवी। सुधांशु भैया नमस्ते, आपसे निवेदन है प्रोत्साहन राशि एक साल से कहीं दो बार मिला तो क्या भैया जी लगातार मिलने का कोई कमी है? हम लोग वजन जो है यहाँ पर विजिट सम्मान में रजिस्टर बनाते हैं और मोबाइल वजन करते हैं, विजिट भी करते हैं। इस तरह से उन्होंने अपना जो भी है सब लिख करके भेजा है। तो प्रोत्साहन के बारे में हम तो नहीं कह सकते क्या है क्या नहीं है, वो आपके जिले के अधिकारियों पर निर्भर करता है कि वो क्या बना करके दे रहे हैं पीएलआई स्वरूप। बाकी मिलना हर महीने है, अब वो किसका अपना जनरेट करते हैं ये वही जान सकते हैं, इसकी जानकारी हमारे पास नहीं होती है। इधर बात करते हैं रंजना पांडे बहन की बहराइच से आती हैं। इन्होंने अपने वहां कहा कि भैया जी मेरे यहाँ ट्रिपल आ, पता नहीं ये बैठक हुई है और उसी समय पंद्रह सौ का मैसेज आया है। आ, सुमिति वाले खाते में मात्र समिति वाले लिखना चाहती होंगी तो सुमित वाले खाते में उन्होंने लिख दिया। तो इस तरह से चीजें हैं। तो हो सकता है आप किस मद में है या नहीं बता सकते हैं। अब ये पंद्रह सौ है, किस कोई कह रहा दो हजार है, कोई कह रहा कुछ और है, तो ऐसे सबके अलग अलग देखने को मिलते हैं। तो अपना चेक कर लेना। अगर गोद भराई अन्नप्राशन के होंगे तो एक महीने का पाँच सौ होता है, ढाई सौ प्रति गतिविधि के हिसाब से, और महीने में दो ही फंडेड होती हैं तो महीने का पाँच सौ हुआ, तो वो भी अपना हो सकता है। मुन्नी बहन शाहजहांपुर से और इनके अलावा कुछ बहनें हैं, सुमन देवी फतेहपुर से, मालती देवी फिरोजाबाद से, कर और करुणा देवी हरदोई से, सुमन देवी जसपुर से, सुधा सिद्धार्थनगर से। और इस तरीके से आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। अगले वीडियो में आप सब भाई बहनों को फिर मिलते हैं। धन्यवाद।